हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में जीरोडॉल-p टैबलेट के बारे में बात करेंगे कि जीरोडॉल-p टैबलेट का यूज कहाँ किया जाता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, जीरोडॉल-p टैबलेट काम कैसे करता है और जानेंगे इसका डोज क्या दिया जाता है। और इसके अलावा जानेंगे कि जीरोडॉल-p टैबलेट का किस किन दवाओं के साथ ड्रग इंटरेक्शन शो करता है। इसके अलावा जानेंगे कि जिस भी टैबलेट में Aceclofenac और paracetamol प्रेजेंट होता है उसका क्या यूज होता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो मेडिसिन से रिलेटेड अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हम। जीरोडॉल-p टैबलेट, जो जीरोडॉल-p टैबलेट होता है वो एक प्रकार का एनएसआईडी ड्रग होता है। एनएसआईडी ड्रग का मतलब होता है कि non steroidal anti inflammatory drug, यानी कि वो ड्रग स्टेरॉयड नेचर का नहीं होगा और इन्फ्लामेशन को कम करने वाला होगा, ठीक है। और जीरोडॉल-p टैबलेट का यूज pain killer और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है, यानी दर्द निवारक और सूजन को कम करने के लिए, ठीक है। जो जीरोडॉल-p टैबलेट होता है वो दो मेडिसिन का सॉल्ट होता है। उसमें फर्स्ट होता है Aceclofenac जो हंड्रेड एम जी प्रेजेंट होता है और paracetamol होता है जो three hundred twenty five M G present होता है। जो जीरोडॉल-p टैबलेट होता है उसको इपिका फार्मास्यूटिकल लेबोरेटरी लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। इसकी स्टोरेज कंडीशन होती है, यानी कि zerodol-p टैबलेट को किस टेम्परेचर पर स्टोर करके रखना चाहिए, तो बिलो थर्टी डिग्री, यानी कि zerodol-p टैबलेट को आप रूम टेम्परेचर पे स्टोर करके रख सकते हैं। अब जानते हैं कि zerodol-p टैबलेट और किन किन नामों से मार्केट में अवेलेबल होता है, यानी कि zerodol-p टैबलेट का मतलब होता है कि जिस भी मेडिसिन में Aceclofenac और paracetamol प्रेजेंट होता है और किन किन नामों से मार्केट में मिलता है। अगर आप गए मार्केट में मेडिकल स्टोर पे और zerodol-p टैबलेट ले रहे हैं, अगर उसके पास zerodol-p टैबलेट नहीं हुआ है तो उसके अलावा आपको किस नाम से अदर मेडिसिन दे सकता है, तो हो जाता है मो मो मोओन पी, यानी जो सिप्ला लेबोरेटरी द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। दूसरा होता है एसिनाइक पी जो लीफोर्ड हेल्थ केयर द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। इन सब मेडिसिन में भी Aceclofenac hundred M G present होगा और paracetamol three hundred twenty five M G present होता है, ठीक है। हिपनैक पी जो इंटास फार्मास्यूटिकल लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। डोलोनैक प्लस नाम से आता है जो मैनकाइंड का होता है, ठीक है। एसिक्लो प्लस नाम से आता है जो अरिस्टो फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, ठीक है। डोलोविन प्लस आता है जो माइक्रो लैब द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। इसके अलावा आता है आइबुजेसिक एपी जो सिप्ला लेबोरेटरी द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है, ठीक है। इसके अलावा आता है एसिनी प्लस जो ल्यूपिन का होता है। ये सब जितने भी मेडिसिन्स हैं उन सब में Aceclofenac हंड्रेड एम जी और paracetamol three hundred twenty five M G present होता है, ठीक है। तो इन सब नामों से भी Aceclofenac paracetamol मार्केट में मिलता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे नामों से मिलते हैं, बट मैं कुछ इम्पोर्टेंट नाम का डिस्कस की हूँ, ठीक है। चलिए अब जान लेते हैं कि जीरोडॉल-p टैबलेट या जिसमें Aceclofenac और paracetamol प्रेजेंट होता है उसका यूज हम कहाँ करते हैं, ठीक है। तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस होता है एक प्रकार का ऑटो इम्यून डिजीज होता है, ठीक। तो इस कंडीशन में भी जीरोडॉल-p टैबलेट का यूज करते हैं। और ओस्टियो आर्थराइटिस, ओस्टियो आर्थराइटिस होता है जो जॉइंट पेन, नी मतलब घुटने में दर्द होता है और छोटे-छोटे उंगलियों के गांठों में जो दर्द होता है, ठीक है, उस कंडीशन में भी zerodol-p टैबलेट या Aceclofenac paracetamol साल्ट का जो भी मेडिसिन आता है उसका यूज करते हैं। एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, जो एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस होता है वो स्पाइनल कॉर्ड यानी कि हमारे रीढ़ की हड्डी में जो दर्द होता है उस कंडीशन में भी इसका यूज किया जाता है। मसल्स पेन, हमारे बॉडी में बहुत सारे मसल्स हैं, ठीक है। जब मसल्स पेन होता है यानी मांस में जब दर्द होता है तो उस कंडीशन में भी इसका यूज किया जाता है। बैक पेन यानी पीठ दर्द में भी इसका यूज किया जाता है। टूथेक, दांत दर्द में भी जीरोडॉल-p टैबलेट या Aceclofenac paracetamol टैबलेट का यूज किया जाता है, ठीक है। हमारे कान में और गले में दर्द की कंडीशन में भी यूज किया जाता है zerodol-p टैबलेट या Aceclofenac paracetamol टैबलेट का, ठीक है। फीवर एंड इन्फ्लामेशन की कंडीशन में भी इसका यूज होता है, ठीक है। अब जान लेते हैं कि जीरोडॉल-p टैबलेट काम कैसे करता है। तो जीरोडॉल-p टैबलेट हमने बताया कि दो मेडिसिन का सॉल्ट होता है, फर्स्ट होता है Aceclofenac और सेकेंड होता है paracetamol. तो Aceclofenac hundred M G present होता है और paracetamol three hundred twenty five M G. तो दोनों एनएसआईडी मेडिसिन है, ठीक है। तो दोनों क्या करते हैं, कॉक्स एंजाइम को इनहिबिट कर देते हैं। जो कॉक्स एंजाइम होता है वो प्रोस्टाग्लैंडिन के सिक्रेशन में रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। तो कॉक्स एंजाइम को जब इनहिबिट कर देते हैं तो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिक्रेशन भी इनहिबिट हो जाता है, जिसकी वजह से पेन और इन्फ्लामेशन कम या ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। अब जान लेते हैं कि जीरोडोल पी टैबलेट का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ठीक। कि हम अगर जीरोडोल पी टैबलेट खा रहे हैं तो हमें क्या इसका साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है। नोजिया यानी मिचली आना, वोमिटिंग उल्टी होना, स्टमक पेन यानी पेट में दर्द होना, एपिगैस्ट्रिक पेन, एपिगैस्ट्रिक पेन का मतलब होता है गैस की वजह से पेन होना, ठीक है। लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख कम लगना, हार्ट बर्न और डायरिया जैसे कंडीशन देखने को मिलते हैं। बट ये साइड इफ़ेक्ट हर एक पेशेंट को देखने को नहीं मिलते हैं, कुछ कुछ पेशेंट में जीरोडोल पी टैबलेट का साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है, ठीक है। अब जान लेते हैं कि जीरोडोल पी टैबलेट जो होता है उसका ड्रग इंट्रैक्शन क्या होता है, यानी कि जीरोडोल पी टैबलेट का यूज हम किन मेडिसिन के साथ नहीं कर सकते हैं। Carbamazepine, lithium, phenytoin, sodium nitrate, leflunomide, digoxin, corticosteroid and anti hypertensive drug के साथ हम जीरोडोल पी टैबलेट का यूज नहीं कर सकते। मोस्टली हम सोडियम नाइट्रेट के साथ इसका यूज नहीं करते क्योंकि सोडियम नाइट्रेट के साथ इसका सीवियर ड्रग इंट्रैक्शन देखने को मिलता है, ठीक है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you for watching.